नमस्कार दोस्तों, आप सभी का तथास्तुराम PCS Institute में स्वागत है अपनी स्रंकला चल रही थी हम पढ़ रहे थे nutrients पोसक्तत पोसक्तत में हमने vitamin A, C, D, E, K की बारे में पढ़ चुके हैं अब आगे बढ़ते हैं, आज हम पढ़ेंगे vitamin B complex जितने भी vitamin हैं, B से वो सभी मिलके कहलाते हैं vitamin B complex B complex vitamin की बात करें तो जैसे जो सबसे ज़्यादा अपन सुनते हैं B1, B2, B3, B5, B7, B9, B12 अपन उनके बारे में धीरे धीरे चर्चा चालू करते हैं सबसे पहले अपन सुरुवात करते हैं vitamin B1 की vitamin B1 की अधी बात की जाए, तो vitamin B1 की खोज की है, दो वज्यानिक है, मिनाट और उनके साथी मर्फी देखे, बहुत सारी ऐसी जगा होती ही, जहां पर लिखा रहता है, vitamin A की खोज मैकुलम ने की है, और B की खोज की है मैकुलम ने दोनों मैकुलम लिखा रहता है, जबकि B में B complex बहुत सारे हैं, हर vitamin की खोज अलग अलगने की है तो vitamin B1 की खोज की है, मिनाट और मर्फी यदि vitamin B1 की बात की जाए, तो यह हमारे सरीर को जहरीले पदार्थों से बचाता है यह हमारे सरीर को toxic substance या जहरीले पदार्थों से बचाता है जैसे हमारे सरीर में किसी प्रकार का toxic substance बन गया, हमने बाहर से लिया या सरीर के metabolism की वज़े से बना तो वो हमारे blood में न पहुँच जाए, हमारी muscles में न पहुचे, tissue में न पहुचे तो उसको नस्ट करने का काम जो है, यह काम करता है, vitamin B1 इसलिए कहा जाता है कि यह हमें जहरीले पदार्थों से बचाता है आपने जरूर सुना होगा कि हमारे सरीर को energy या उर्जा जो है glucose से मिलती है glucose हमारी cell या कोसिका में है, वायू मंडल की oxygen, blood की मदद से हमारी कोसिका में पहुच गई energy का निर्माड हुआ, हमें 38 CTP energy मिली, यह अपन पढ़ते आ रहे हैं लेकिन ऐसा vitamin जो energy या उर्जा को प्रदान करने में मदद करता है, वो होता है vitamin B1 जैसे हमने glucose खाया, पहुचा, उसका digestion हो रहा है, पाचन हो रहा है, तो उसको आसान बनानी के लिए उसको cell और अच्छे से कर सके, असानी से कर सके, तो उसको करने में जो vitamin मदद करता है, वो vitamin होता है B1 आपसे यह से घुमा के पूछा जाएगा, ऐसा कौन सा vitamin है, जिसका सम्मंद हमारी energy या उर्जा से होता है आपसे यह इस तरीके से पूछा जाएगा कि ऐसा कौन सा vitamin है, जिसका सम्मंद energy या उर्जा से होता है क्योंकि अपन जानते है, vitamin, मिंदल, पानी इनसे हमें direct तो energy मिलती नहीं है तो पूछा जाएगा किस vitamin का सम्मंद energy या उर्जा से होता है, तो उसे सिति में आपका जवाब हो जाएगा vitamin B1 हमारे सहीर को energy या उर्जा प्रदान करने में मदद करता है अब यदि बात की जाए B1 की सुरोत की या इसके क्या-क्या sources होते है तो इसका सबसे अच्छा सुरोत, जो सबसे ज़्यादा चर्चा का विसे रहता है पेपर में, वो है चावल और यदि थोड़ा याद आए तो चावल में B1 की खोज़ की थी फंक ने यहीं से vitamin का concept आया था, तो vitamin B1 सबसे अधिक किसमें पाया जाता है चावल में यदि अपन इसकी कमी से होने वाले रोग की बात करते हैं, तो बिमारी का नाम आपने जरूर सुना होगा, जिसे अपन कहते हैं बैरी-बैरी बेरी बेरी जो बिमारी है इस बिमारी में क्या होता है हमारी तुचा में स्पोर्ट बनने लगते हैं मान स्पेसियों में बहुत ज्यादा खिचाव होता है तुचा ड्राइ होने लगती है, जलन होती है, खुजली होती है ये इसके लक्षड होते हैं, है तो बहुत बड़ी बिमारी नहीं है, लेकिन फिर भी ये धीरे धीरे ये जो symptom से लक्षड ये नुक्सान पहुचाते हैं हमें, तो vitamin B1 की कमी से होने वाली बिमारी कहलाती है, berry, berry, अब यदि हम आगे बढ़ते हैं, हम आगे बढ़ेंगे तो ब vitamin का racinic नाम है riboflavin, इसका chemical name racinic नाम है riboflavin और vitamin B2 की खोजकी है DT-Smith, देख B1 में अपने के पढ़ा, B1 का जो है racinic नाम होता है thymine, और B1 की खोजकी है किसने, तो B1 की खोजकी है मिनाट और मर्फी, B2 का racinic नाम है riboflavin, जिसकी खोजकी है DT-Smith, एक सबसे महत्पूर बात याद रखेंगे, जब भी vitamin B2 का नाम आए, तो इसका संपर्क होता है milk से, दूद से, ऐसा vitamin जिसका सीधे सीधे संपर्क milk से या दूद से होता है, वो vitamin होता है vitamin B2, अभी आपसे अलग-अलग तरीके से पूछा जाएगा, जैसे आपसे कहा जाएगा, गाए के दूद का पीलापन, किसके कारण होता है, गाए के दूद को जब बहुत जादा उबाला जाता है, तो इसके उपर हलकी सी oily या तेल जैसी परतेक अत्रित हो जाती है, और उसके उपर जो cream मलाई होती है, उसका हलका सारंग पीला हो जाता है तो वो गाय के दूद का पीलापन किसके कारण होता है तो इस स्थिती में आपका जबाब हो जाएगा B2 वो सकता है आपको option में vitamin B2 देखने को ना मिले तो आप घबराना नहीं क्योंकि B2 का रसाइनिक नाम है riboflevin तो गाय के दूद का पीलापन किसके कारण होता है तो आपका जबाब हो जाएगा riboflevin वैसे तो दूद को समानिता कैलसियम के दरश्टी कौन से देखा जाता है दूद में जो है सभी प्रकार के न्यूट्रेंट्स या पोसकतात्व होते हैं कार्बोहाइडरेट है प्रोटीन है कैसीन प्रोटीन पाया जाता है लेक्टिक एसिड है उसका pH 6 होता है सब उसके अलग-अलग महत्व हैं लेकिन यदि दूद के दरश्टी कौन से देखें तो दो बिंदू याद रखेंगे मिल्क में विटामिन C और आईरन नहीं पाया जाता आपसे पूछा जाएगा कि क्या कारण है कि दूद को संतुले ताहार नहीं कहते दूद को बैलेंस डाइट या संतुले ताहार नहीं कहा जाता है तो आप बहुत अच्छे से याद रखेंगे दूद में विटामिन C और आईरन नहीं होता है इसलिए दूद को संतुले ताहार नहीं कहते बाकि लगबख सब ही जितने मिनरल समारी सरीर के लिए आवश्यक है वो सब उसमें पाये जाते हैं अब यहीं से एक बात निकल कर आती है आपसे कहा जाएगा कि यदि कोई व्यक्ति बहुत अधिक दूद पीता है तो उसे कौन सी बिमारी हो सकती है तो इस स्थिती में आपका जवाब हो जाएगा बहुत अधिक दूद पीने से एनिमिया बिमारी होती है एनीमिया बिमारी बान लो आप एनीमिया नाम से नहीं जानते हैं तो एनीमिया को ही बोलचाल में कहते हैं सरीर में खून की कमी हो जाना वह बिमारी जिसमें हमारे सरीर में RBC की कमी हो जाती है उसे कहते हैं एनीमिया मालो कोई ऐसा व्यक्ति जिसे भूख लगती है तो वो जो है खाना ना खाकर सीधे दूद पीने पर निर्भर जादा करता है लगतार दूद पीते रहने से उसका पेट तो भर गया लेकिन उसके सरीर में विटामिन सी और आयरन की क्या होने लगी कमी अब विटामिन सी और आयरन की कमी होने लगी तो धीरे धीरे हीमोगलोबिन बनना बंध हो गया RBC का नीरमाण कम हो गया, RBC की संख्या कम हो गई और RBC की संख्या कम हो जाती, उसी को एपन कहते है एनिमिया भीमारी, यह बोलचाल में जिसे कहा जाता है खून कम हो जाना, तो यद रखेंगे दूद जो है, अत्याधिक दूद पीने से कौन से भीमारी होती है? एनिमिया और आपसे यदि विटामिन B2 की बात की जाए तो सीधे सीधे समझ जाना B2 का सम्मंद होता है मिल्क से या दूद से फिर यदि आपसे कहा जाए ऐसा कौन सा विटामिन है जिसका सम्मंद हमारी तवचा से हमारी इसकिनिया तवचा से है तो भी इसका जवाब होता है vitamin B2 जैसे होता है ना कि कुछ ब्यक्ति होते हैं जिनके hot के दोनों जो किनारे हैं वो फट जाते हैं हमेशा बहुत ज़्यादा dry रहते हैं घाव बने रहते हैं उन्हें में निसान बने रहते हैं देखना बहुत से वक्ति होते हैं ऐसे उनकी बार बार लार बहती है तो यह जो skin dry हो जाती है इसका कारण है vitamin B2 का कम होना और इसी को अपन इस बिमारी को कहते हैं चिलोसिस यह जो बिमारी है vitamin B2 की कमी से जो बिमारी होती है इस बिमारी को कहा जाता है चिलोसिस यही कारण है कि कभी-कभी fact में लिखा रहता है vitamin B2 का अन्य नाम क्या है और आपका जवाब रहता है vitamin B2 का अन्य नाम है चिलोसिस क्योंकि उसकी कमी से होने वाली बिमारी को चिलोसिस कहते हैं जिसमें skin जो है वो dry हो जाती है अब आगे बढ़ते हैं अपन, अब अपन बात करते हैं विटामिन B3 की, विटामिन B3, विटामिन B3 का रसाइनिक नाम है नियासीन, विटामिन B3 को कहा जाता है नियासीन और इसकी खोज जिस वेग्यानिक ने की है, उनका नाम है पॉन्रेड एल्विस, इनका नाम है Conrad Elvis, थोड़ा सा नाम जो है अलग प्रकार का हियाद रखेंगे Conrad Elvis ने सबसे पहले विटामिन B3 की खोज की है अब ये विटामिन B3 बहुत महत्पूर है पेपर के दरश्टी कोड से क्योंकि ये हमारे सरीर में निर्माड करता है एमीनो एसिड का अब एमीनो एसिड क्यों हमारे लिए जरूरी है हमारे लिए पेड़ पौद या किसी भी जीवित घटक के लिए एमीनो एसिड इतना क्यों आवश्चक है तो उसका कारण है एमीनो एसिड आपस में मिलकर बनाते हैं प्रोटीन इस प्रकार के amino acid होते हैं अलग अलग प्रकार से वो अपने complex structure को बनाते हैं और वो निर्माड करते हैं प्रोटीन का और ये जो प्रोटीन है इस प्रोटीन से हमारे सरीर में बनते हैं hormones इसी से बनते हैं हमारे सरीर में enzyme और ये जो प्रोटीन है ये आगे चलकर हमारे सरीर में एंटी बोडी बनाने में भी मदद करते हैं। जिसका नाम है ट्रिप्टो फैन, एमीनो एसिट पाया जाता है जिसका नाम है ट्रिप्टो फैन। और हमारे सरीर में ये जो हार्मॉन बनाता है उस हार्मॉन का नाम है मेलाटॉनिन, मेलाटॉनिन हार्मॉन होता है, इस हार्मॉन को बनाने में मदद करता है विटामिन B3, जै होता है हमारे मस्तिस्क में, हमारे कपाल में, क्रैनियम में एक ग्रंथी पाए जाती है, पीनियल ग कारे करना बंद कर देती कुछ समय के लिए क्योंकि उसका काम होता है लाइट को कंट्रॉल करना जब हमारी आँख बंद है या अंधेरे कमरे में है तो लाइट जाती नहीं है रेटिना की रॉट सेल ने काम करना बंद कर दिया कुछ समय के लिए जैसे ही ROTSAL inactive होती ही तो रंट active हो जाती ही पीनियल gland और पीनियल gland active होकर सक्रिय होने के बाद वो एक हार्मोन release करती है जिसे कहते हैं मेलाटोनिन और यही वो मेलाटोनिन हार्मोन है जिसकी वज़े से हमें नींद आती है आपने इसको कैसे समझ सकते हैं आपने देखा होगा बहुत सारे बड़े बुजुरग होते हैं जब अपन उनसे कहेंगे कि नींद नींद नी आजिए तो वो कहे खेंगे light बंद कर ले, होड़ के सोजा आइंग बंद करके सोजा, आजाएगी नींद उसका कारण यही है यदि अपन ने आग बंद कर लिया किसी भी प्रकार से आग से अपन ने क्या किया लाइट के संपर्क से अलग हो गए तो पीनियल गरंती एक्टिव हो के मेलाटॉनिन बनाएगी जिसकी वज़ा से आती है नीन इस हार्मॉन को बनाने के लिए जो एमीनो एसिट मदद करता है उसका नाम है ट्रिप्टो फैन और ट्रिप्टो फैन को बनाने में मदद करने वाला विटामिन होता है विटामिन B3 तो B3 को बहुत अच्छे से आद रखेंगे क्योंकि यह हमारे लिए एमीनो एसिट के दरश् निवाद